Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम देखने वाले हैं TCS Internship प्रोग्राम। जो भी job alerts, new new job alerts आएगा वहाँ वो इस चैनल पे आपको बताया जाएगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि रिसर्च इंटर्नशिप के लिए यहाँ पे हम टाइम ड्यूरेशन देख लेंगे। तो टू टाइप्स में इंटर्नशिप होने वाला है, एक है शॉर्ट इंटर्नशिप, एक है लॉन्ग इंटर्नशिप। तो शॉर्ट इंटर्नशिप का जो ड्यूरेशन रहेगा वो सिक्स टू एट वीक का होने वाला है और लॉन्ग इंटर्नशिप का जो ड्यूरेशन होगा वो सिक्सटीन टू एटीन वीक का होने वाला है। उसके बाद हम देखेंगे कि व्हाट वी सीक करके कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं इसके लिए। तो आप यहाँ पे देख पाओगे P H D, M S, M Tech और final year B E B Tech student with an aptitude for research in any area of computer science. Computer science का किसी भी एरिया का स्टूडेंट यहाँ पे एलिजिबल है। और उसके बाद हम इंटर्नशिप देखेंगे कि हमारा काम क्या होगा, वहाँ पे जॉब रोल क्या होगा। तो ये आप देख पाओगे थ्री पॉइंट्स यहाँ पे कंसीडर है। तो इस जॉब को अप्लाई कैसे हम करेंगे, तो सबसे पहले अप्लाई नाउ पे क्लिक करते ही आप देख पाओगे कि यहाँ पे फिल द फॉर्म हियर, यहाँ पे जो फिल द फॉर्म हियर है इसे क्लिक करते ही आप एक फॉर्म पे जाओगे जो इंटर्नशिप फॉर्म इस तरीके से आप देख पाओगे TCS का। यहाँ पे आपको first name, last name, email ID, phone number and college name and department आपको देना है। और इंटर्नशिप इंटरेस्ट जो यहाँ पे है, आप कौन से एरिया में जॉब करना चाहते हो, लोकेशन क्या होना चाहिए, आपका स्टार्ट डेट और एंड डेट क्या होगा as per you, because short and long दोनों टाइप का इंटर्नशिप यहाँ पे है। आप सब कुछ करने के बाद आफ्टर सेव आप सबमिट करोगे तो डायरेक्टली ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एंड मूव ऑन करते हैं दूसरे इंटर्नशिप पे। तो आप यहाँ पे देख पाओगे आईबीएम का जो है वो रिसर्च इंटर्न क्वांटम का जो इंटर्नशिप है, जॉब है, वो यहाँ पे है। आप रोल ये देख पाओगे, जॉब रोल है रिसर्च इंटर्न क्वांटम का, ये आईबीएम का जॉब है। तो सबसे पहले यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट टाइप इंटर्नशिप, ये भी इंटर्नशिप ही है। और कंपनी नेम आप देख पाओगे IBM Indian private limited. तो सबसे पहले हम यहाँ पे your role and responsibility की बात करते हैं। तो स्किल क्या क्या चाहिए, तो आप यहाँ पे देख पाओगे जावा, पाइथन, पाइथन में इंक्लूडिंग पांडास एंड नमपाई चाहिए, data structure algorithm, problem solving, linear algebra, probability, static, experience with VS code, Jupyter notebook and Git यहाँ पे रिक्वायर्ड है स्किल में। तो ये देखने के बाद आप require for technical and professional expertise में आप देख पाओगे यहाँ पे भी ए I am L जो फंडामेंटल है वो आपको आना चाहिए। इसमें ये जो जॉब होने वाला है वो कहीं ना कहीं ए I am L के रिलेटेड होने वाला है, क्योंकि पाइथन का रिक्वायरमेंट यहाँ पे है। और लास्ट वन आप हम देख पाएंगे यहाँ पे कि how to apply. After clicking on the button apply आप देख पाओगे एक पॉपअप आएगा।
एंड इस पॉपअप में आपको जो भी रिक्वायर्ड फील्ड है, जैसे आपका फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, प्राइमरी ईमेल क्या है आपका वो हो गया, आप अपना रिज्यूम यहाँ अपलोड करोगे, एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस डालोगे, एक्सपीरियंस का ऑप्शन चूज करोगे जो भी आपको जिसमें भी है कि टेक री एंट्री कर क्या है, प्रीसीजल का है, एग्जीक्यूटिव का है, या प्रोफेशनल थ्री इयर्स से ज़्यादा है, या अर्लियर प्रोफेशनल थ्री इयर्स से कम है, और इंटर्न का है। तो हम लोग अभी इंटर्न का है तो देख पाओगे आप, चूज इंटर्न करोगे। यहाँ पे एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो भी आपका है वो चूज करोगे आप। यहाँ पे आप देख पाओगे यहाँ पे रिसर्च भी है, डिजाइन एंड यूएक्स भी है, डेटा एंड एनालिटिक्स भी है, कंसल्टिंग का भी है, प्रोजेक्ट मैनेजर का भी है और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का भी है यहाँ पे। उसके बाद आप यहाँ पे I agree करके एंड ज्वाइन पे क्लिक करते ही आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। Thank you for watching this video. आप इस चैनल से जुड़े रहो, जो भी upcoming jobs रहेगा या इंटर्नशिप रहेगा वो यहाँ पे आपके साथ शेयर किया जाएगा और ये दोनों लिंक जो है जॉब का वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching this.